Antiviral drug also used in treatment of parkinsonism. तो पार्किंसंस की जो ड्रग होती है उसमें ऐसी एक ड्रग है जो एंटीवायरल ड्रग भी है, ठीक है, वो कौन सी है बताइए। देखिए लीवोडोपा दिया है, एमेंटाडीन दिया है, सिलिजिलिन दिया है, कार्बिडोपा दिया है। तो देखिए जो आपका एमेंटाडीन होता है, ठीक है, डोपामिन फैसिलिटेटर होता है। जो आप एंटी पार्किंसंस का क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तो उसमें एक कैटेगरी आती है डोपामिन, डोपामिन फैसिलिटेटर, फैसिलिटेटर, तो जिसमें आपका आता है एमेंटाडीन और रिमेंटाडीन। तो ये जो एमेंटाडीन है ये एंटीवायरल ड्रग है होती है, ठीक है। तो ऐसी कौन सी एंटीवायरल ड्रग है जो एंटी पार्किंसंस भी है, तो वो आपकी एमेंटाडीन हो जाएगी। ध्यान रखना है, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। ओके, तो देखिए एक बारी मैं आपको इसमें एंटी पार्किंसंस ड्रग्स जो हैं पार्किंसंस डिजीज़ में यूज़ होती है उसका क्लासिफिकेशन रिवाइज करा देती हूँ। देखिए इसमें जो ड्रग्स होती है दो टाइप की होती है, एक तो होती है drug affecting brain dopaminergic system, क्योंकि देखिए पार्किंसंस में क्या होता है डोपामिन का लेवल तो कम हो जाता है, एसिटाइलकोलिन का लेवल ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो इसमें एक तो ऐसी ड्रग यूज़ करेंगे जो अफेक्ट करती है डोपामिनर्जिक सिस्टम को, और एक ऐसी ड्रग यूज़ करते हैं जो कोलिनर्जिक सिस्टम को अफेक्ट करती है, जिसमें आपके सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स आते हैं और एंटीहिस्टामिनिक्स आते हैं। तो एंटीहिस्टामिनिक्स ड्रग्स जो होती है उनको भी पार्किंसंस में यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ करते हैं? Due to their anticholinergic property की वजह से। ओके, तो अभी देखते हैं इसमें, तो पहले तो हमारी है drug affecting brain dopaminergic system. तो इसमें आपके देखिए कौन कौन सी ड्रग आती है। एक डोपामिन प्रिकर्सर आता है जिसमें आपका लीवोडोपा होता है। लीवोडोपा क्या है? डोपामिन प्रिकर्सर होता है, मतलब कि डोपामिन की क्या है, प्रो ड्रग होती है, प्रो ड्रग है डोपामिन की लीवोडोपा। ओके, तो जो डोपामिन है वो एक्टिव ड्रग है, लीवोडोपा एक प्रो ड्रग है। बाकी पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनिबिटर में आपका आता है कार्बिडोपा एंड बेंसीराजाइड का क्लासिफिकेशन को काफ़ी अच्छे से देखिए क्योंकि बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन बनेंगे कि पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनिबिटर में कौन सी ड्रग आती है, कार्बिडोपा, बेंसीराजाइड। डोपामिनर्जिक एगोनिस्ट में कौन सी ड्रग आती है, ब्रोमोक्रिप्टिन, रोपिरिनोल और प्रामिपिक्सोल। फिर माओ बी इनिबिटर आपका सिलिजिलिन होता है। COMT inhibitor catechol O methyl transferase inhibitor में आपका टोलकैपोन, एंटाकैपोन। डोपामिन फैसिलिटेटर जो हमारा क्वेश्चन था एमेंटाडीन आता है इसमें, ठीक है। अब एक ड्रग होती है जो क्या करती है, कोलिनर्जिक सिस्टम को अफेक्ट करेगी, जिसमें आपके सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स आते हैं और एंटीहिस्टामिनिक्स आते हैं। सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स में आपकी ट्राईहेक्सीफेनिडाइल, बेंजहेक्सोल, प्रोसाइक्लिडिन, बाइपेरिडन ड्रग आएगी। एंटीहिस्टामिनिक्स में प्रोमिथाजिन आता है और फिनेड्रिन आता है। ओके, तो एंटीहिस्टामिनिक्स ड्रग्स की जो एंटीकोलिनर्जिक प्रॉपर्टी होती है ना, ये एंटीकोलिनर्जिक प्रॉपर्टीज की वजह से इनको पार्किंसंस डिजीज में यूज़ करते हैं। ओके, तो ये हो गया हमारा एंटी पार्किंसन ड्रग का क्लासिफिकेशन। तो इस टाइप से मैं आपको सारा क्लास।